Hello everyone, welcome to happy study zone. आज की क्लास में हम देखने वाले हैं झारखंड के प्रमुख व्यक्तित्व। सबसे पहले है विनोद बिहारी महतो। इन्होंने शिवाजी समाज की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में किया। जेएमएम झारखंड मुक्ति मोर्चा के प्रथम अध्यक्ष रहे उन्नीस सौ तिहत्तर में। इन्हें बाबू के नाम से भी जाना जाता है। ध्यान देना है, झारखंड मुक्ति मोर्चा के प्रथम महासचिव रहे थे शिबू सोरेन यानी दिशोम गुरु। अध्यक्ष रहे थे विनोद बिहारी महतो और महासचिव रहे थे शिबू सोरेन। उसके बाद है ललित मोहन राय। ललित मोहन राय अंतर्राष्ट्रीय स्तर के प्रसिद्ध चित्रकार रहे हैं। उन्नीस सौ नवासी में इन्हें कलाश्री से सम्मानित किया जा चुका है। उसके बाद है डॉक्टर रामदयाल मुंडा, झारखंड के राज्यसभा में प्रथम व्यक्ति जो मनोनीत किए गए थे। राज्यसभा में टोटल संख्या होती है 250, जिसमें से 12 राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किया जाता है। उसी में से सबसे प्रथम झारखंड के थे जो राज्यसभा में मनोनीत हुए थे, वो थे रामदयाल मुंडा। 2007 में संगीत नाटक अकादमी के पुरस्कार द्वारा इन्हें सम्मानित किया गया। 2010 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया और 2011 में रांची में इनका निधन हो गया। उसके बाद है ढेबले उरांव। इन्होंने किसान सभा की स्थापना की 1930 में। इसके सचिव पाल दयाल थे। सुधेंद्र नारायण सिंह, इनका जन्म 1927 में सरायकेला खरसावां में हुआ था। 1938 में इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शन किया था छऊ नृत्य में। उन्नीस सौ तिरसठ में 1963 में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उन्नीस सौ बानवे में पद्मश्री से सम्मानित किया गया सुधेंद्र नारायण को। उसके बाद है अल्बर्ट एक्का। अल्बर्ट एक्का का जन्म गुमला में 1942 में हुआ। मृत्यु हुई 1971 में। 1971 में भारत पाकिस्तान युद्ध में ये वीर गति को प्राप्त हुए थे और इनकी मृत्यु हुई थी गंगा सागर जो पश्चिम बंगाल में है। इनको एक उपाधि मिली थी, उपाधि था लॉन्स नायक। मरणोपरांत इनको परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया, जो कि झारखंड के ऐसे प्रथम व्यक्ति थे जिन्हें परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया था। उसके बाद है जुएल लकड़ा। जुएल लकड़ा का जन्म मुरबू गांव रांची में हुआ। ये उरांव परिवार से थे। 1915 में छोटा नागपुर में इन्होंने उन्नति समाज की स्थापना की। कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। यंग छोटा नागपुर टीम, एक हॉकी का टीम भी इन्होंने गठन किया था। 1947 में इन्हें पद्मश्री सम्मानित किया गया और ये प्रथम ऐसे आदिवासी थे जिनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। उसके बाद इनकी मृत्यु हो गई 13 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को। इस प्रकार हमने part-1 बनाया है, ये part-2 है और पार्ट थर्ड जल्द ही वीडियो अपलोड होगा। धन्यवाद।